आज हम लोग थोड़ा सा देखने वाले हैं मेष राशि वाले लोग के लिए कैसा रहने वाला है सूर्य का कर्क राशि में गोचर। एक्चुअली सूर्यदेव कर्क राशि में 16 July से गोचर करने वाले हैं। 16 July से 16 July से कहाँ गोचर कर रहे हैं? यहाँ पे कर्क राशि में गोचर कर रहे हैं, यानी कि सुख भाव पे गोचर कर रहे हैं। यानी कि सुख सुख भाव में गोचर करने का प्रभाव क्या होगा पड़ेगा मेष राशि पे देख ले। सबसे पहले सूर्यदेव जब भी सुख भाव पे गोचर करेंगे तो दशम भाव पे दृष्टि जाएगा। दशम भाव पे दृष्टि जाने के कारण आप कोई भी काम कर रहे हो, आप चाहे जॉब हो, जॉब सीकर हो, चाहे बिजनेसमैन हो, चाहे मतलब इस टाइप का बिजनेस कर रहे हो जिसमें कस्टमर का आना जाना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, उस टाइम का पीरियड सारा लोग के लिए अभी टाइम पीरियड में कह सकते हैं कि करियर में ग्रोथ देखने को मिलेगा। एक मिनट, चाहे आप अभी जॉब में हो, चाहे बिजनेस में हो, जॉब में हो या बिजनेस सीकर हो, इन दोनों में से कोई भी एक काम कर रहे हो, आपको इस टाइम पीरियड पे ग्रोथ देखने को मिलेगा। हाँ, इस टाइम पीरियड पे स्टूडेंट्स को एक काफ़ी अच्छा एक रीडिंग हैबिट देखने को मिल सकता है कि हो सकता है एजुकेशनल इंटरेस्ट, क्योंकि कंफर्ट भाव में आपका फिफ्थ हाउस इंटेलिजेंस का लॉर्ड यानी बुद्धि का स्वामी सुख भाव में गया। कह सकते हैं कि इस टाइम पीरियड पे अपनी बुद्धि का पूरा लाभ मिलेगा, मतलब अपना इंटेलिजेंस का पूरा लाभ उठा पाएगा। मतलब इस टाइम पीरियड पे बंदा अपना करियर में पूरा ध्यान दे पाएगा, या अगर स्टूडेंट है तो अपना एजुकेशनल इंटरेस्ट पे पूरा ध्यान दे पाएगा। माता के लिए भी टाइम पीरियड जनरली अच्छा ही होने वाला है, माता के लिए भी टाइम पीरियड अच्छा ही होने वाला है। सूर्यदेव का गोचर अब देख ले रहे हैं कि आपका जो अभी हम पहले बोले हैं 16 July से लेके उसके बाद 15 अगस्त तक के लिए था। उसके बाद फिर क्या होगा कि सूर्यदेव राशि परिवर्तन कर लेंगे। 16 अगस्त से लेकर 15 सितंबर तक सूर्यदेव चले जाएंगे सिंह राशि में। सूर्यदेव सिंह राशि में जाएंगे तो सिंह राशि में सूर्यदेव का क्या प्रभाव होगा? बहुत बढ़िया प्रभाव होगा। यहाँ पे रीजन क्या है, सूर्यदेव सिंह राशि के स्वामी हैं और सिंह राशि के स्वामी होने के बाद सिंह राशि में ही बैठ जाना, कह सकते हैं कि इस टाइम पीरियड पे बुद्धि बहुत तेज काम करेगा। पिता के लिए काफी अच्छा समय। मदर अगर आपकी कोई वर्कर है, कहीं काम कर रही है, तो उस टाइम पीरियड पे बोल सकते हैं कि अच्छा एक धन अर्जन कर सकती है। हालांकि यहाँ से पंचम भाव से सीधा दृष्टि जा रहा है सूर्यदेव का लाभ भाव की ओर, तो लाभ भाव की ओर आपका दृष्टि जाने की ओर इसका प्रभाव कह सकते हैं कि मतलब सूर्य का जब भी लाभ भाव पे दृष्टि जाएगा, कह सकते हैं कि अपनी संतान से आपको बहुत ज्यादा लाभ देखने को मिलेगा। या मतलब हो सकता है कि अगर आपका संतान वर्किंग है, कहीं काम कर रहा है, संतान से हो सकता है कुछ अर्थ का भी प्राप्ति हो सके, ये भी चीज आपको देखने को मिल सकता है। और उसके बाद फिर देख ले रहे हैं कि सूर्यदेव उसके बाद फिर 16 सितंबर से कन्या राशि में प्रवेश कर जाएंगे, उसका क्या प्रभाव होगा।
एक्चुअली है क्या कि जैसे ही सूर्यदेव कन्या राशि में प्रवेश करेंगे तो केतु देव ऑलरेडी अभी कन्या राशि में चल रहे हैं और केतु देव चल रहे हैं और साथ में केतु और सूर्य का युति हो जाएगा। और केतु और सूर्य का युति होने के कारण एक्चुअली प्रभाव क्या होगा इस टाइम पीरियड पे कह सकते हैं पेट वगैरह का बीमारी रहना, इस टाइप का डिजीज, थोड़ा सा अपना पेट को लेकर कॉशियस हो जाइएगा क्योंकि हो सकता है कि पेट का बीमारी या इस टाइप का चीज आपको इस टाइम पीरियड पे देखने को मिल सकता है। सोलह सितंबर से लेके सोलह सितंबर से लेके सोलह अक्टूबर तक, क्योंकि केतु ऑलरेडी आपके कन्या राशि में एक साल से चल रहे हैं तो हो सकता है कोई गुप्त बीमारी या कोई गुप्त शत्रु इस तरह का चीज देखने को मिल रहा है। और सूर्यदेव यहाँ से गोचर जब भी करेंगे तो केतु और सूर्य का युति हो जाएगा। केतु और सूर्य का युति होने के कारण हो सकता है कि जो आपका प्रथम संतान हो, यानी कि जो फर्स्ट चाइल्ड हो आपका, उससे आपको वाद विवाद देखने को मिल सकता है, डिस्प्यूट हो सकता है, थोड़ा सा मनमुटाव हो सकता है और कुछ खास नहीं। यहाँ पे जैसा कह सकते हैं कि जितना भी लोग जॉब में थे, केतु के प्रभाव से अभी उनका जॉब में जो थोड़ा बहुत टाइम थोड़ा सा डाउन चल रहा था, क्योंकि केतु का गोचर यहाँ पे डाउन चल रहा था, जो भी उनका जॉब पीरियड में टाइम, यहाँ सूर्यदेव आने के कारण उनका जॉब में मान सम्मान मिल रहा है, इस तरह का चीज देखने को कह सकते हैं कि बढ़ जाएगा। ये चीज देखने को मिल मतलब हो, ये चीज आपको देखने को मिल सकता है। और उसके बाद फिर देख ले रहे हैं सोलह अक्टूबर सत्रह अक्टूबर से फिर सूर्यदेव नीच के हो जाएंगे, प्रवेश करेंगे तुला राशि में। सोलह अक्टूबर से लेकर सत्रह अक्टूबर सत्रह अक्टूबर से लेकर सोलह नवंबर तक क्या प्रभाव रहेगा? सोलह अक्टूबर से लेकर सत्रह नवंबर तक इस टाइम पर सूर्य पीरियड, सूर्य भगवान सॉरी सूर्य भगवान नारायण नीच के हो जाएंगे। तो सूर्य नारायण नीच के होंगे तो सबसे पहले कह सकते हैं कि इस टाइम पीरियड पे हो सकता है कि आपको व्यापार में नुकसान देखने को मिले, यानी जितना भी लोग बिजनेसमैन है उन लोग के लिए टाइम पीरियड अच्छा नहीं होने वाला है। हो सकता है कि जो खुदरा माल व्यापार है उस टाइप का चीज आपको हो सकता है डाउन देखने को मिले। कुछ हो सकता है कि क्योंकि आपका जो यहाँ से जो सूर्य देव का विद्या भाव का जो मालिक है मेष लग्न, मेष राशि या मेष लग्न का लोग के लिए नीच का हो जाएंगे। नीच का होने के कारण हो सकता है वैवाहिक जीवन या विवाह स्थान में भी कुछ मतलब परेशानी देखने को मिल सकता है। व्यापार में भी हो सकता है कि मंदा, व्यापार भी उस टाइम पीरियड पे थोड़ा सा मंदा देखने को मिल रहा है। जितना भी लोग जॉब में है उन लोग के लिए कुछ नहीं होगा, मतलब जॉब उनका जैसा चल रहा था इसी तरह इस साल चलते रहेगा, बाकी ऐसा कुछ मतलब खास होने वाला नहीं है। हाँ, बिजनेस वाला लोग के लिए इस समय जरूर थोड़ा ध्यान दें क्योंकि नुकसान का समय हो सकता है। हो सकता है कि नुकसान हो जाए इस महीना में, कोई मतलब अगर लॉटरी सट्टा या इस टाइप का काम करते हैं जिसमें स्टॉक मार्केट मैनिपुलेटिव काम, अगर इस टाइप का काम आप करते हैं तो इस टाइप का भी काम से बचे क्योंकि हो सकता है नुकसान हो जाए। अब यहाँ से देख ले रहे हैं सत्रह नवंबर से लेके सत्रह दिसंबर तक कैसा होगा।
सत्रह नवंबर से लेकर सत्रह दिसंबर तक कैसा होगा, इस टाइम पीरियड पे कह सकते हैं कि सूर्य भगवान आपके अष्टम भाव में गोचर करने वाले हैं। पंचमेश होकर अष्टम भाव में गोचर करने का प्रभाव ही होगा कि हो सकता है कि आपका आपका प्रथम संतान से ना बने, प्रथम संतान से कष्ट, इस कष्ट, इस तरह का चीज देखने को मिल सकता है। यहाँ से दृष्टि जा रहा है सीधे धन भाव पे, यहाँ से धन भाव पे दृष्टि जाने का प्रभाव ये होगा कि आपका प्रथम संतान से आपको धन का प्राप्ति इस टाइम पीरियड पे देखने को मिल सकता है। हालांकि थोड़ा सा, क्योंकि आठवां घर को बोला जाता है रोग रिपु, तीन घर को खराब बोला जाता है, छः, आठ और बारह। आठवां घर जो बोला जाता है इसको कष्ट का घर बोला जाता है, और सूर्य जो है आपके प्रथम संतान के मालिक हैं और ये चले गए हैं कष्ट के घर में। तो इस टाइम पीरियड पे कह सकते हैं कि जो सोलह नवंबर से लेके सोलह दिसंबर तक का जो टाइम पीरियड है, ये टाइम पीरियड पे आपको हो सकता है आपका जो प्रथम संतान है, फर्स्ट चाइल्ड से हो सकता है कुछ इशू रहे। जितना भी लोग स्टूडेंट्स हैं उन लोग के लिए टाइम पीरियड हो सकता है कि कुछ मतलब उल्टा सीधा काम कर दे, घर पे हो सकता है डांट पड़ जाए थोड़ा सा, मतलब इस टाइम पीरियड पे हो सकता है कि अगर आप बालक हैं या मतलब उस टाइप का चौदह पंद्रह साल अगर आपका कोई संतान है तो आपका संतान हो सकता है टाइम पीरियड कुछ उटपटांग काम कर दे, जिसके कारण हो सकता है कि संतान से कुछ वाद विवाद हो जाए। इस तरह का चीज आपको देखने को मिल सकता है। बाकी और सूर्यदेव का गोचर यहाँ पे जितना भी लोग बिजनेसमैन है उन लोग के लिए भी टाइम पीरियड, क्योंकि आठवां घर को बोला गया, सातवां से धन भाव यानी व्यापार के थ्रू का जो धन प्राप्ति हो गया वो, तो जितना भी लोग स्टॉक मार्केट का काम कर रहे हैं या मतलब मैनिपुलेटिव काम कर रहे हैं उन लोग को ये टाइम पीरियड पे धन का प्राप्ति होगा, क्योंकि पंचमेश का अष्टम घर में जाना है यानी आकस्मिक धन लाभ या इस टाइप का चीज आपको देखने को मिल सकता है। ये चीज आपको देखने को मिल सकता है। सूर्यदेव का गोचर जब पंद्रह सोलह दिसंबर तक के लिए सूर्यदेव वृश्चिक राशि में रहेंगे तो उसका प्रभाव ही होगा। उसके बाद फिर देख ले रहे हैं सोलह दिसंबर के बाद से कैसा प्रभाव होगा। सूर्यदेव फिर धनु राशि में गोचर कर जाएंगे। धनु राशि में गोचर करने के कारण क्या हो जाएगा, इस टाइम पीरियड आपके पिता के लिए बहुत अच्छा होगा, आपके लिए बहुत अच्छा होगा। अगर आप स्टूडेंट है तो आपका पढ़ाई के लिए बहुत अच्छा होगा। अगर आप बिजनेस में, आप जॉब में भी काम करते हैं तो उसके लिए भी बहुत। ये टाइम पीरियड जनरली जितना भी लोग मेष राशि का है सोलह दिसंबर से लेके चौदह जनवरी तक मकर संक्रांति का जो पीरियड होने वाला है, बहुत ज़्यादा फ्रूटफुल या बहुत ज़्यादा कह सकते हैं काफ़ी ज़्यादा अच्छा होने वाला है, क्योंकि पंचमेश का अपने से पंचम भाव यानी प्रेम पंचमेश यानी कि पंचमेश का नवम भाव में जाना, भाग्य भाव में जाना, एक तरह से कह सकते हैं पिता के लिए टाइम पीरियड अच्छा हो सकता है। पिता के साथ यहाँ से क्योंकि दृष्टि पड़ रहा है तीसरा घर पे, तो हो सकता है कुछ एजुकेशनल इंटरेस्ट, कुछ बुक्स पढ़ना, या स्टूडेंट्स है तो इस टाइम पीरियड पीरियड पे हो सकता है कि आपको आपका एजुकेशन वगैरह का काम पे आपको ज़्यादा ही सीरियस हो जाए, अपना एजुकेशन वगैरह को लेकर आप बहुत ज़्यादा सीरियस हो जाए, कुछ बहुत ज़्यादा एफर्ट मारने लगे इस टाइम पीरियड पे, ऐसा आपको देखने को मिल सकता है। हो सकता है कि आप फादर के साथ हो सकता है कोई रिलीजियस प्लेसेस या इस टाइम पीरियड पे आप विजिट करें, एक दूसरे एक जगह से दूसरी जगह ट्रैवल करने का भी काम इस टाइम पीरियड पे ट्रैवल करना बहुत अच्छा रहेगा, क्योंकि नाइन्थ हाउस हायर लर्निंग हो गया और तीसरा घर पे एस्पेक्ट है, तो ट्रैवलिंग के लिए टाइम पीरियड बहुत अच्छा होने वाला है। इस टाइम पीरियड पे ट्रैवल करना आपका डिजायर, जो भी आपका महत्वाकांक्षा या जो भी आपका डिजायर होगा, जो भी आपका इच्छा होगा, ट्रैवल कोई कोई भी आदमी ट्रैवल करता है तो किसी ना किसी काम को ही लेके करता है। जिस भी काम को लेके आप ट्रैवल करना चाह रहे हैं उस टाइम पीरियड पे आपका इच्छा जरूर पूरा होगा। Thank you, यहाँ तक आने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।